Hey ya, this is Nidhi and you are watching Start Learning आज का हमारा टॉपिक है बेसिक वर्ब फॉर्म्स आज मैं आप लोगों से वर्ब के जो बेसिक फॉर्म्स होते हैं उसके बारे में बात करूँगी मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको वर्ब बहुत ही आसान तरीके से समझाने की कोशिश की थी और इस वीडियो में मैं आपसे उन तीनों फॉर्म्स के बारे में डिसकस करूँगी जो हम आगे tense में पढ़ने वाले हैं वर्ब की first form, second form and third form तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वर्ब दो टाइप्स के होते हैं main verbs and helping verbs जो main verbs होते हैं उनके three basic forms होते हैं वर्ब की first form, second form and third form इन सारे forms को ध्यान से समझ लीजेगा क्योंकि आगे जब tense के बारे में बात होगी तो ये आपके लिए काफी useful रहेगी वर्ब की first form को हम simple present भी कहते हैं वर्ब की second form को हम simple past and third form को past participle कहते हैं और जिसको हम v1, v2, v3 से भी denote करते हैं तो इन basic forms को हम दो types में divide करते हैं regular verbs and irregular verbs जादा तर जो verbs होते हैं वो regular verbs होते हैं क्योंकि जो वर्ब की base form होती है उसमें सिर्फ ed add कर देने से ही हमको वर्ब की second form and third form मिल जाती है जैसे अगर play की ही example लें so play, played, played so regular verbs के कुछ और examples देख लेजे look, looked, looked listen, listened, listened work, worked, worked so regular verb में हम सिर्फ ed add करते हैं और हमको हमारा simple past और past participle means verb की second form and third form दोनों ही मिल जाते हैं so ये थी कुछ regular verbs के examples अब आगे बात करते हैं irregular verbs की जैसे गो, went, gone do, did, done fly, flew, flown draw, drew, drawn drive, drove, driven eat, ate, eaten fall, fell, fallen give, gave, gave, given freeze, froze, frozen forgive, forgave, forgiven hide, hid, hidden know, new, known ride, road, ridden mistake, mistook, mistaken ring, rang, rung see, saw, seen take, took, taken sing, sang, sung speak, spoke, spoken write, wrote, written so ये थी कुछ irregular verbs के example जिसमें तीनों forms different हैं अब irregular verbs के अंदर ही कुछ ऐसे examples हैं जिनके दोनों forms identical हैं means एक form different बाकी के दो forms same हैं अब इसमें कुछ लोग confused हो सकते हैं कि ed add करने पे भी तो play, played, played walk, walked, walked ऐसे मिल रहा था so means एक form different थी बाकी दोनों same थे बट ऐसा नहीं है जो regular verbs होते हैं उनमें सिर्फ ed add करने से ही हमको second form and third form मिल जाता है बट इन सारे verbs में ऐसा नहीं है ये irregular के अंदर आता है बट इनके दो forms identical होते हैं एक different होता है चलिए कुछ example देख लेते हैं काच गट कुछ बट बट बील्ट बिल्ट बट बील्ट ब deportग व फिल फ्याल मेंी यह कैंप अभर कैंपड अब्र सड मुड़ लेफ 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 रन, ran, run, become, became, become, so ये थे irregular verbs के कुछ examples जिसमें दो forms identical होते हैं, means same होते हैं, अब irregular verbs के कुछ ऐसे examples देखते हैं, जिसमें तीनों forms, means verb की first form, second form and third form, तीनों form, same होते हैं, in which all three forms are identical, सो चलिए इनके कुछ examples देख लेते हैं, बेट, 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 लेट, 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 हर्ट, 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 बर्स्ट, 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 पुट, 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 अपसित, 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 रीट, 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 कुट, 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 So, देखा आपने, in examples में, तीनो forms same थे. So, irregular verbs में हमने देखा कि एक form में कुछ words ऐसे थे, जिसमें तीनो forms अलग-अलग थे. कुछ words ऐसे थे, जिसमें एक form तो different था, बट बाकी दो same थे. और कुछ words ऐसे थे, जिसमें तीनो words same थे. अब जब आगे tense के बारे में बात होगी, तो कम से कम आपकी दिमाग में ये picture clearer होगी, कि verb की first form, second form and third form क्या होती है. So, इन तीनो forms के बारे में जानना आपके लिए बहुत जरूरी था. So, मैंने तो कुछ examples दिये हैं, बट ऐसे ही और examples देखते रहिए, उनको जानते रहिए और समझते रहिए. क्यूंकि आपकी English बोलने में ये आपको बहुत help करने वाला है. और अगर आपको कोई confusion है, तो मुझे comment section में लिख दीजेगा. मैं पूरी कोशिश करूँगे कि आपके confusion, आपके doubt को clear करूँ. So, कैसी लगी आज की वीडियो? थी ना helpful? So, अगर ये वीडियो आपके लिए useful थी, So, इस वीडियो को like करिए, मेरा चैनल subscribe करिए and जादा से जादा share करिए. मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, till then, keep learning, keep improving. Bye-bye!